हम बात कर रहे हैं सिंगेज एलजबरा की जिसका चिप्टर सेवन पर रोटेशन एंड कॉमिलेशन की बात हो रही है जिसकी कंसेप्ट अप्लिकेशन एक्सरसाइज 7.4 की बात हो रही है तो देखते हैं उसका नेक्स्ट कुश्चन देखें थर्ड कुश्चन क्या कहता है जब तक हम कुश्चन पढ़ते हैं तब तक आप देदारे कुश्चन करें कुश्चन कह रहा है कि find the number of words which can be formed using all the letters of the word institution which start with consonant condition न दे भी होती तो आंसर कुछ और होता है institution word is different मेरा समझेगा मैं फिलहाल लिखे दे रहा हूँ institution एक word दिया है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा word है इसमें ऐसा कुछ थे आई एन एस टी यू आई ओ एन ऐसे कुल लेटर्स दिये हुए हम जानवूज कैसे लिख रहे हैं ठीक है यानि कि यह आई एक साथ तीन बार repeat करना है एन रिपीट करना है टी रिपीट करना है और यू ओ और एस अलग अलग है तीन दो पान दो साथ एक आट नो दस ग्यारा word है अब कहरें कि आपको institution में कितने word बनेंगे अगर हम से क्यों यह question पूछते कितने word बनेंगे तो हम कहते वैसे तो factor 11 बनने चाहिए थे लेकिन आई तीन बार repeat हो रहा है तो factor 3 से divide करेंगे n दो बार repeat हो रहा है factor 2 से divide करेंगे t दो बार होगा factor 2 से करेंगे यो answer आएगा लिख देंगे उन्होंने ऐसा नहीं कहा उन्होंने कहा कि letters consonant से start हो अब consonant में n भी start हो सकता है s से भी start हो सकता है t से भी start हो सकता है starts from n तो को n से start होगा तो एक ही n लिख होगा ना पहले है दो लिख लोगा है दो लिख सकता हो हमसे उसे बतर मिए एक n तो यह fix हो गया इसका काम खतम अब यह बनेगा i i i n अकेला हो गया s t t u o तो total जो words बनेंगे total जो words बनेंगे वो कितने बनने वाले है factorial 10 बनने वाले क्योंकि अब इस later से कोई मतलब नहीं होता है permutation का मतलब arrangement लेकिन जो चीज fix हो जाती है वो उस permutation को disturb नहीं करती है तो लेकिन इसमें i तीन बार repeat हो रहा तो factorial 3 into factorial 2 t दो बार हो रहा n से कोई मतलब नहीं है एक n आपने लिखी लिया है एक ही n बचेगा ठीक अब इस n से start हो चाहे इस n से start हो हाँ यह n यहां भी आ सकता है लेकिन यहां पर आएगा ना इसको डिस्टर नहीं करेगा ठीक है अच्छा दूसरा case है अगर word start with एक और word यह एक पर रहेगा और यह s यहां आ जाएगा तो लेटर्स तो आपके 10 हो गए तो factorial 10 हो गया लेकिन divide किसे करोगे i वाले number से भी करोगे n वाले number से भी करोगे और t वाले number से भी करोगे अब जड़ा यह बताओ यह word जब बना था और यह word बना है कि यह वाला word इसको disturb कर रहा था यह बन चुके यह word बन चुके यह अलग word बन रहे है इसके arrangement से ये वाले word disturb नहीं होंगे इसलिए यहाँ पर plus किया जाएगा multiply नहीं होगा थे ठीक है अच्छा तीसरा case यह हो सकता है कि word T से start हो अब T से start हो तो ये T यहाँ पर आजाएगा एक T यहाँ कम हो जाएगा S कहीं पर भी हो जाएगा तो latest कितने बनने वाले है factorial 10 upon I 3 बार repeat हो रहा है और N 2 बार repeat हो रहा है factorial 10 upon factorial 3 into factorial 2 सुमने बात आई नहीं आई और को repeat हो रहा है क्या T से start होगा तो T 2 बार था तो T से कौन कौन disturb हो रहा है T N I 3 बार हो रहा है N 2 बार हो रहा है और T बार ही लिखा हूँ है हाँ ठीक है कुछ डिस्टर्ब कर रहे है क्या नहीं नहीं यह दैंग है आंसर टाली कर रहे थे देखे I 3 बार हो रहा है N 2 बार हो रहा T 3 बार है क्या हाँ T 3 है sorry T 3 है यहापर T 3 है यहापर जब T से तो ग्रबड हो जाएगा ना तो एक टू से और डिवाइट करोगे समझ में बात नहीं नहीं बात समझ में आगे ना तो अब टोटल नंबर कितने बनेंगे तो टोटल जो वर्ट्स बनेंगी टोटल पॉसिविल अरेंजमेंट जो होंगी या टोटल वर्ट्स जो होंगी टोटल वर्ट्स फैक्टोरियल टन अपान फैक्टोरियल थ्री इन्टू फैक्टोरियल थ्री इन्टू फैक्टोरियल थ्री इन्टू फैक्टोरियल टू प्लस फैक्टोरियल टन अपान फैक्टोरियल थ्री इन्टू फैक्टोरियल टू इन् कर लिजेगा हम फिलाल कल्कुलेट नहीं कर रहे हैं क्योंकि मेरा आंसर इसी फार में आ रहा है इसलिए कल्कुलेट नहीं कर रहे हैं तो this is the third question next in the next video नमस्कार